दोस्तों, मैं बना रहा हूँ पपीते की वाइन। आठ दिन पहले मैंने इस वाइन को बनाना शुरू किया था। आज नौवां दिन है तो मुझे इस वाइन को secondary fermentation के लिए रखना है। उसके लिए जरूरत पड़ेगी स्टेरिलाइजेशन की, ग्लास कंटेनर को और Brew bag को मैं कर लूंगा स्टेरिलाइज। तकरीबन साढ़े तीन लीटर पानी मैंने उबाल लिया है। इसी उबलते हुए पानी से ग्लास कंटेनर को और Brew bag को मैं आपको स्टेरिलाइज करने का सही तरीका बताऊंगा। वीडियो के अंत तक मेरे साथ यूं ही बने रहिएगा। Brew bag की मदद से हम किसी भी वाइन को बहुत ही आसान तरीके से छान सकते हैं। कपड़े से काफी टाइम लग जाता है और काफी मेहनत हो जाती है। ग्लास कंटेनर के अंदर Brew bag को मैंने डाल दिया है। अब उबलता हुआ पानी कंटेनर के अंदर डालना शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको इस बात का ध्यान रखना है, एकदम से बहुत ज्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा सा पानी डालना है और कंटेनर को हिला लेना है उठा के। फिर से थोड़ा पानी आपने इसके अंदर डालना है और फिर से कंटेनर को उठाना है और हिला लेना है। तीन से चार बार ऐसा करने से कंटेनर गर्म हो जाएगा। उसके बाद उबलता हुआ आप सारा पानी भी डाल देंगे कंटेनर के अंदर, तो कंटेनर सही सलामत रहेगा। अगर ठंडे कंटेनर के अंदर आपने गर्म उबलता हुआ पानी ज्यादा मात्रा में डाला तो कंटेनर टूट जाएगा और सारी मेहनत बेकार चली जाएगी। कंटेनर के अंदर तकरीबन दो लीटर उबलता हुआ पानी मैंने डाल दिया है। कंटेनर काफी गर्म हो चुका है। खाली हाथ से इसे उठा पाना थोड़ा मुश्किल हो गया, हाथ जल रहे हैं। कंटेनर को अब मैं ऐसे ही लिड लगा के इसका ढक्कन लगा के छोड़ दूंगा बीस मिनट के लिए। आगे का प्रोसेस देखेंगे बीस मिनट बाद। पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट से भी सभी इक्विपमेंट्स को स्टेरिलाइज किया जा सकता है। उसके लिए कुछ नहीं करना, पानी लेना है नॉर्मल और बस आधे चम्मच से थोड़ा कम पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट पानी के अंदर डाल दीजिए, यानी कि कंटेनर के अंदर डाल दीजिए और उसे अच्छे से हिला लीजिए। बीस मिनट तक बंद करके छोड़ दीजिए कंटेनर को और जितने भी इक्विपमेंट्स आपके हैं उन सबको भी कंटेनर के अंदर डाल के छोड़ दीजिए। अपने आप ही सब कुछ स्टेरिलाइज हो जाएगा। पानी को बीस मिनट बाद फेंक देना है अपने। यहाँ पे मैंने हैंड सैनिटाइजर लगाकर हाथों को भी सैनिटाइज कर लिया है अच्छे से। एक चम्मच का भी इस्तेमाल मैं कर रहा हूँ, उसको भी मैंने सैनिटाइजर से साफ कर लिया था ताकि कोई किसी भी तरीके की प्रॉब्लम ना आए। अब इस कपड़े को, यानी कि जो ये बैग है Brew bag, इसको मैंने बाहर निकाल लिया है। इसमें से एक्स्ट्रा पानी को मैं बाहर निकाल देता हूँ। अभी ये काफी गर्म है, इसके अंदर पानी, तो हाथ में पकड़ना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। Brew bag को मैंने निचोड़ा नहीं है, अभी इसके अंदर पानी है जो कि काफी गर्म है, तो इसके अंदर अभी कोई भी बैक्टीरिया नहीं आएगा। तो एक प्लेट के ऊपर मैंने इसको रख लिया है और ये कंटेनर भी काफी गर्म है। कपड़े की मदद से इसके अंदर से मैं सारा पानी बाहर फेंक दूंगा और कंटेनर को कुछ देर के लिए छोड़ दूंगा ताकि यह ठंडा हो सके। हाँ दोस्तों, एक बात और यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, कांच का कोई भी कंटेनर अगर ज्यादा गर्म है और उसके अंदर हम कुछ भी ठंडा डालते हैं, कोई भी ठंडा पानी डाल देते हैं, दूध डाल देते हैं या वाइन डाल देते हैं ठंडी तो भी वो कंटेनर टूट जाएगा। पहले उसको नॉर्मल टेम्परेचर पे आने दीजिए, उसके बाद ही डालिए। गर्म टेम्प गर्म कंटेनर के अंदर भी हमें कुछ नहीं डालना है। कंटेनर से सारे पानी को निकाल के कंटेनर को उल्टा रख दिया है ताकि बचा खुचा पानी भी निकल जाए। और जो ये Brew bag है, ये इस, ये भी थोड़ा ठंडा हो चुका है, इसे भी अच्छे से निचोड़ लेता हूँ और एक्स्ट्रा पानी निकाल देता हूँ। Brew bag को भी अच्छे से निचोड़ के एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है। अब इस कंटेनर के अंदर इस बैग को मैं फिट कर देता हूँ और 10 मिनट के लिए छोड़ देता हूँ। 10 मिनट के बाद आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ।
वाइन के पास कंटेनर को लेके मैं आ गया हूँ। प्लेट के ऊपर मैंने कंटेनर को रख लिया है ताकि जो भी गिरे वो प्लेट के अंदर ही रह जाए, सफाई का ज़्यादा झंझट ना पड़े। वाइन वाले कंटेनर को मैं खोल लेता हूँ और इस पूरी वाइन को मैं Brew bag के अंदर डाल दूंगा। Brew bag के अंदर ये पल पल रह जाएगा और वाइन सारी छन के कंटेनर के अंदर आ जाएगी। हो सके तो आधी आधी वाइन करके कीजिए, दो या तीन बार में आसानी से छन जाएगी। लेकिन मैं फिलहाल इसमें डाल रहा हूँ सारी की सारी वाइन और इसे थोड़ा दिक्कत हो सकती है, लेकिन दोस्तों छान लूंगा मैं। Brew bag का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, लिंक पे क्लिक करके आप Brew bag घर पे मंगवा सकते हो ऑनलाइन।
दोस्तों वाइन को बनने में समय तो जरूर लगता है, लेकिन जो मार्केट में अवेलेबल है, वाइन शॉप पे अवेलेबल है, उनसे ये काफी सस्ती पड़ती है। सौ दो सौ रुपए लीटर के हिसाब से हमें पड़ती है। और वहीं पे अगर हम किसी भी वाइन शॉप पे जाके वाइन की कोई भी बॉटल खरीदते हैं तो सस्ती से सस्ती वाइन की जो बॉटल है वो सात सौ आठ सौ रुपए में आएगी, जो कि काफी महंगी है। बात महंगी की भी नहीं है, क्वालिटी की भी है। उससे बेहतरीन क्वालिटी की वाइन हम घर में बना के तैयार करके पी सकते हैं दोस्तों, और नशा भी इसमें जो मार्केट में मिलने वाली है उससे ज्यादा ही होता है। वाइन को मैंने छान लिया है, क्लिंग फिल्म ऊपर लगा दी है और रबड़ बैंड भी मैं लगा दूंगा और फिर छोड़ देंगे। अब ये हमारी वाइन तैयार है बिल्कुल secondary fermentation के लिए। यही secondary fermentation होता है। अब ये रखी रहेगी और अपने आप फर्मेंट होती रहेगी। एक दिन फर्मेंटेशन रुक जाएगी और वाइन क्लीन हो जाएगी। और जब वाइन अच्छे से क्लीन हो जाती है तो समझो पीने के लिए तैयार है। हाँ, आप पाश्चराइजेशन प्रोसेस भी इसमें कर सकते हैं, वो और भी चार चांद लगा देता है वाइन के टेस्ट में। बेफालतू की जितनी भी गैसेस है वो निकल जाती है वाइन से। और पाश्चराइजेशन प्रोसेस करने के बाद वाइन को जब हम बॉटलिंग करते हैं तो कभी भी किसी भी तरीके की प्रॉब्लम नहीं आती। बॉटलों को चाहे आप साल रखो, दो साल रखो, तीन साल रखो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। पाश्चराइजेशन प्रोसेस की वीडियो चैनल पर मौजूद है, आप चाहो तो देख सकते हो। आई बटन में भी मैं लिंक दे दूंगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी मिल जाएगा। बस दोस्तों, अब हमें रख के छोड़ देना है। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आने वाली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।